Hello friends, SG knitting and crafts पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपको मैं ये बहुत ही इजी एंड ब्यूटीफुल जी सॉक्स बताऊंगी कैसे बनाना है। ये जहां से स्टार्ट होती है, तीन फंदे से स्टार्ट होने वाली जी सॉक्स है। तीन फंदे स्टार्ट हो गए, आगे ऐसे बनती जाती है। तो इसमें सिलाई बैक में ये जहाँ इतनी आती है। एंकल लेंथ सॉक्स है, नीचे से भी पूरी कंफर्टेबल है। ये पाँच और छः नंबर के लिए है। इस सॉक्स को आप किसी भी साइज में बना सकते हो, चाहे आप दो साल के बच्चे के लिए भी बनाना चाहते हो तो बना सकते हो। तो ये मैंने बची हुई वूल से ही बनाया, इस, इसमें वूल भी बहुत कम लगती है, तो बहुत जल्दी बन जाती है। आप एक दिन में इसको तैयार कर लोगे। तो जहां मैंने ये बटन लगाया है, अगर जहां आप फ्लावर लगाना चाहते हो तो फ्लावर भी लगा सकते हो। चलिए आगे इसको देखते हैं कैसे बनाना है। इस सॉक्स को बनाने के लिए ये मैंने दो कलर लिए हैं, ये लाइट ये ब्राउन कलर और ये डार्क ये ब्राउन कलर है डार्क। तो दस नंबर की सिलाई चाहिए, एक सिलाई के लिए सीने के लिए नीडल चाहिए, एक बटन चाहिए या फ्लावर चाहिए। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने दस नंबर की सिलाई लेनी है। सिलाई पर आपने तीन फंदे डाल लेने हैं। ये मैंने तीन फंदे डाल लिए हैं। उसके बाद हम ये तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये तीन फंदे से स्टार्ट होने वाली सॉक्स है। आप इसको किसी भी साइज में बना सकते हो तीन फंदे से स्टार्ट करके। तीन फंदे मैंने उल्टे बुन ले। अब आगे सीधी साइड, तो सीधी साइड से अभी जो आपको ये सिलाई बताऊंगी यही आपने रिपीट आगे करते जाना है। दो सिलाई, सीधी और उल्टी साइड। सीधी साइड तीन फंदे है, बीच वाले फंदे में दोनों साइड हमने जाली बनाते जाना है। ये ये पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे ऐसे। धागा अपनी तरफ ही रखना है जहां हम जाली बनाएंगे। एक फंदा सीधा, धागा पीछे रखना है और इस फंदे को लास्ट वाले को उल्टा बुनना जहां जाली पड़ जाएगी हमारी। धागा हमारे पीछे है, ये जाली पड़ गई। अब आगे उल्टी साइड, अब हमारे तीन के पांच फंदे बन जाएंगे। उल्टी साइड पहला फंदा उल्टा, ये जाली वाला जो फंदा है इसको हम उल्टा बुन लेते हैं ऐसे। ये बीच वाला फंदा उल्टा, ये जाली वाला फंदा उल्टा और लास्ट वाला उल्टा। अब हमारे पास पांच फंदे हो गए। अब जहां से हमने पहले फंदे को बुनना नहीं है, जहां से दोनों साइड हम चेन बनाते जाएंगे। पहला फंदा नहीं बुनना, ऐसे धागा अपनी तरफ करेंगे, ये उल्टा फंदा। अब ये बीच वाले फंदे में दोनों साइड हमने जाली बनाते जाना। ये हमारी एक एक जाली पड़ गई है। अभी इसी ये सीधे फंदे के दोनों तरफ हमने जाली बनानी है।
ऐसे धागा अपनी तरफ रखेंगे, जहाँ एक ये फंदा सीधा एक बुन लेंगे, जहाँ जाली पड़ गई। अब जहाँ हमने इस फंदे के दोनों तरफ हमने जाली बनानी, तो जहाँ जाली बनाने के लिए धागा हमने पीछे ही रखना है, तो जे उल्टा बुनेंगे। जे ये सारी सॉक्स हम उल्टे उल्टे फंदे के साथ ही बना रहे हैं। सीधी साइड भी इसको उल्टा बुनेंगे और उल्टी साइड भी उल्टा बुनेंगे। बीच वाला फंदा एक सीधी साइड से सीधा बुना जाएगा। पहला फंदा ऐसे निकालेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये सारी सिलाई हम उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे। उल्टी साइड की सारी सिलाई हमारी उल्टी ही जाएंगी। जाली वाले फंदे भी हमने ऐसे उल्टे ही बनाना है। ये हमारे तीन, तीन, छः, सात, सात फंदे हो गए। ऐसे ही हमारे ये फ्रेंड्स फंदे बढ़ते जाएंगे। बीच वाला जो सीधा फंदा इसके दोनों तरफ हम जाली बना रहे हैं। ये एक, दो, दो जाली हमारी पड़ गई है। पहली जाली में हमारे तीन से पांच फंदे हो गए, दूसरी जाली में सात फंदे हो गए। अभी हम नौ फंदे बना लेंगे। पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, निकालेंगे, आगे ये उल्टा फंदा, ये भी उल्टा फंदा बुनेंगे। अब बीच वाला फंदा हमारा ये आ गया। अब जहां हमने जाली बनानी है तो धागा अपनी तरफ रखेंगे, बीच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा पीछे रखेंगे, आगे जितने फंदे आपकी सिलाई में लास्ट तक आपने उल्टे ही बनाने हैं ऐसे। अब आगे उल्टी साइड, यही आपने दो सिलाई फ्रेंड्स रिपीट करते जाना है, आपकी ऐसे ही सारी सॉक्स बनेगी। पहला फंदा निकालेंगे और उल्टी तरफ आपने सारे फंदे उल्टे ही बनाने हैं। जाली वाले भी आपने फंदे ऐसे उल्टे ही बनाने हैं। ऐसे ही आपके फंदे जे बढ़ते जाएंगे ऐसे ऐसे। अब हमारे जे दो, चार, छः, आठ, एक, नौ, नौ फंदे हो गए। तो हमारे जे बीच में ये एक, दो, तीन जाली पड़ गई हमारी। तो ऐसे हमारी ऊपर ऐसे ही आपने जाली बनाते जाना। तो ऐसे ही मैं अठारह ये जाली बनाऊंगी। ये मैंने अठारह जाली बना ली। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह और सिलाई में ये अठारह। अब उल्टी साइड, उल्टी साइड से जहां मैं दूसरा कलर लगाऊंगी, तो जो मैंने दूसरा कलर लगा लिया, तो ये एक सिलाई पहले मैं दूसरे कलर की उल्टी बनाऊंगी। जहां ये मैंने उल्टी सिलाई बना ली। अब आगे सीधी साइड, सीधी साइड भी हम इसी कलर से एक सिलाई और बनाएंगे ऐसे। सीधी साइड पहले जी उल्टे फंदे बुन लेते हैं। बनाना आपने सेम वैसे ही है जैसे हम नीचे से सॉक्स को बना रहे हैं।
ऐसे जहाँ आगे ये जो हम जाली बना रहे हैं, ये सीधे फंदे के दोनों तरफ, तो जहाँ हम जाली बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, सीधा फंदा बुनेंगे। जहाँ सीधे फंदे के बाद फिर जाली बनाएंगे, धागा पीछे रखेंगे, इसको उल्टा बुनेंगे ऐसे। ये सारी सिलाई मैं ऐसे ही बुनूंगी। ये मैंने सीधी सारी सिलाई बना ली। अब आगे उल्टी साइड, इस कलर की हमने दो सिलाई बना ली, एक उल्टी तरफ धागा लगाया था तब एक अभी बनाई। तो अब आगे हम उल्टी तरफ, उल्टी तरफ हम इस कलर की फिर दो सिलाई बनाएंगे। पहला फंदा मैं ऐसे ही निकाल रही हूँ, अब जहाँ से दूसरा कलर लगाऊंगी ऐसे जी इससे दो, दो बनाऊंगी। उसके बाद दो सिलाई इस कलर से बनाऊंगी, फिर उसके बाद इस कलर से दो सिलाई बनाऊंगी। तो ऐसे ही हमारी ये धारियाँ बनेगी। अभी इसकी मैंने बना ली है दो सिलाई। अभी इस बीच में जो ये लाइट ब्राउन कलर इससे बनाऊंगी, फिर दोबारा ये इस कलर से बनाऊंगी। तो ऐसे ही मैं बनाती जाऊंगी आगे। ये एक दो तीन चार, ऐसे जी चार डिजाइन बनाऊंगी मैं, चार धारियाँ बनाऊंगी। तो ये पहले मैं इतना कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर बीच वाला जी कितना मैंने गैप रखा है जी आगे आपको बताती हूँ। ये धारियाँ पहले मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। ये मैंने छः सिलाई बना ली, दो सिलाई इस कलर की, दो सिलाई इस कलर की, दो सिलाई इस कलर की, छः सिलाई होगी। अब उल्टी साइड, उल्टी साइड से हमारा धागा चेंज हो रहा है, तो ये आपने ध्यान में रखना है। ऐसे ही आपने बनाते जाना है। बीच में आपने सीधे फंदे की दोनों तरफ आपने जाली जरूर बनाते जाना है। तो अभी इस कलर से मैं आगे छः ये सिलाई के बाद ये तीन दो धारियां हमने बनाई, इसके बाद इस कलर से मैं दस सिलाई बनाऊंगी। इस कलर से मैं अब दस सिलाई बनाऊंगी, पांच धारियां बनाऊंगी ऐसे। जी आपको दिखाती हूँ। ये वाला हमने कंप्लीट कर लिया छः, ये छः सिलाई तीन धारियाँ। अब ये पांच लाइन बनाऊंगी, एक दो तीन चार पाँच। ये पांच लाइन जो हमारी है ये दस सिलाई बनेगी। तो ये दस सिलाई के बाद फिर ये वाला रिपीट करूंगी ऐसे। तो ये मैं चार ऐसे बनाऊंगी। ये जो डिज़ाइन मैंने बनाई है धारियाँ, एक दो तीन चार, ऐसे ये चार बनाऊंगी। तो चार बनाने, बनाने तक जहाँ तक बना लेती हूँ। ये मैंने चार डिज़ाइन कंप्लीट कर ले, चार धारियाँ। अब आगे हम जाली जहाँ बनाना बंद कर देंगे। तो जे जे जहाँ तक मेरी जो जाली टोटल बन गई है फोर्टी फाइव।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताई, अठाई, उनत्ती, तीह, इकत्ती, बत्ती, तैंती, चौंती, पैंती, छत्ती, सैंती, अठत्ती, उनताली, चाली, इकताली, बताली, तरताली, चौताली और ये पैंताली। फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव हमारी जाली ये पड़ी दोनों साइड। तो हमारे पास टोटल अब नाइन्टी थ्री फंदे हैं। तो अब जहाँ मैं ऊपर इसी कलर से मैं ये अब उल्टा उल्टा बनाऊंगी, दोनों साइड से उल्टा उल्टा। जहाँ आप जाली नहीं बनाएंगे, जाली बनाना अब बंद कर देंगे। तो जहाँ से हम ऐसे ये उल्टा उल्टा बुनेंगे, दोनों साइड मैं ये उल्टा उल्टा बनाऊंगी, दस सिलाई बनाऊंगी जहाँ, तो ऐसे ही हमारी पांच दारी आ जाएगी। ये मैंने दस सिलाई बना ली, जैसे पांच लाइन एक दो तीन चार और सिलाई में पाँच। तो अगर फ्रेंड्स आपने सात नंबर और आठ नंबर के लिए बनानी है तो आपने कैसे ये देखना है कि कैसे बनेगी। तो जी मैं जहाँ तक फोर्टी फाइव जाली बनाई थी तो सात और आठ नंबर के लिए आपने, आपको मैं डम्मी पर समझा देती हूँ कैसे आप नाप सकते हो। आपने अपने पैर का नाप ऐसे लेना है, एड़ी से जहाँ से इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है, ऐसे आपने सॉक्स को ऐसे, ये हमारा ऊपर का पार्ट होगा, ये वाला जो तिकोना बन रहा है ट्रायंगल ऐसे, और ये जहाँ से नीचे वाला होगा। तो आपने अपने पैर में नीचे ऐसे रख के देख लेना है। जैसे इसका भी एक इंच कम है तो इतना कम ही बनाना है, क्योंकि ये बूल ऐसे खींच के पूरे पैर में ये फिटिंग इसकी आ जाएगी। तो ऐसे आपने अगर सात आठ नंबर के लिए बनाना है तो आप ऐसे इसमें फोर्टी फाइव बनाई है जाली तो आप फोर्टी एट बना सकते हो, फोर्टी सेवन या फोर्टी एट, ये आप पैर के नाप के उसी के सामने आप बना सकते हो। तो अब फ्रेंड्स ये मैंने दसवीं सिलाई, जो हमारी लास्ट सिलाई दसवीं में उल्टी बुन के हाफ फंदे कर ले, हाफ फंदे करके सीधी साइड अंदर करूंगी, उल्टी साइड बाहर, ऐसे दोनों सिलाई में मैंने आधे आधे फंदे रख लिए हैं। तो अब तीसरी सिलाई की हेल्प से मैं इन फंदों को वाइंड अप करूंगी। जहां मैं ये नीचे पैर के नीचे जो आएगी हमारी सॉक्स, ये वाइंड अप कर रही हूँ। पीछे वाले दो फंदे लेंगे, आगे वाला एक फंदा, ऐसे तीन का एक बनाएंगे, ऐसे जिस सिलाई में पीछे वाली सिलाई में फंदा चढ़ा देंगे ऐसे। अब पीछे वाले दो फंदे लेंगे, आगे वाला एक फंदा, तीन का एक बनाएंगे, ऐसे। ये वाला फंदा बैक वाली सिलाई में डाल देंगे। बैक वाली सिलाई के दो फंदे लेने हैं, आगे वाले एक फंदा। अब तीन फंदे का एक फंदा ऐसे बनाएँगे। आपने ऐसे ही वाइंड ऑफ़ करते जाना। तो ये मैं सब फंदों को वाइंड ऑफ़ कर लेती हूँ। ये मैंने सब फंदों को जहाँ वाइंड ऑफ़ नीचे से कर लिया। ये हमारी सॉक्स पैर के नीचे के पार्ट में आएगी। तो जहाँ से हमने ये धागा मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा रख के काट दिया, जहाँ से हम सिलाई करेंगे। तो सिलाई मैं जहाँ तक करूँगी, ये सेकंड जो डिज़ाइन ये वाला जहाँ तक करूँगी। तो जहाँ से ऊपर ये जहाँ से सॉक्स हमारी पैर में डलेगी। तो ये आपने अपने पैर में डाल के देख सकते हो कि आप कितना कंफर्टेबल हो सॉक्स पाने में, तो उतना आप जहाँ तक सिलाई कर सकते हो। तो सिलाई जहाँ से मैं स्टार्ट करनी है, एक चेन इधर की ऐसे लेंगे और एक चेन इधर की ऐसे ऐसे चेन से चेन आपने मिलाते जाना है ऐसे। ये जो धारियाँ धारियाँ भी आपने ऐसे साथ में मिलाते जाना है ऐसे। तो ऐसे ही मैं इसको जहाँ तक सिलाई करूँगी। ये मैंने जहाँ तक सिलाई कर ली है, अब सॉक्स को सीधा करते हैं ऐसे। ये ऊपर वाला पार्ट होगा हमारा, ऊपर को जहाँ से डलेगी आपको डम्मी में डाल के भी दिखा देती हूँ। ऐसे। ये देख लीजिए एड़ी कितनी परफेक्ट आई है इसकी। जहाँ तक हमारी सिलाई हुई है एंकल तक, जहाँ तक उसके ऊपर जहाँ से ऐसे इसको फोल्ड करना है ऐसे। तो ये मैंने बटन लगा दिया ऐसे। बहुत ही बढ़िया बन के आई है फ्रेंड्स, और बहुत जल्दी जल्दी बन जाती है। आप भी ऐसे बना सकते हो और इसमें वूल भी बहुत कम लगती है। तो ऐसे ये दोनों सॉक्स आपकी सेम ही बनेगी, तो कोई भी आप कलर लेके बना सकते हो। तो फ्रेंड्स आपको जी कैसी लगी ज़रूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब करना, video को शेयर करना, लाइक करना। Thank you.